नमस्कार फ्रेंड्स, मैं doctor Anuj India TV online in tv media network पे हूँ मैं। और आज आप सबों को पता है कि भारतवर्ष में सिल्क की उत्पादन काफ़ी ज़ोरों शोर से हमारे फार्मर्स और हमारे उद्यमी करते हैं और उसका व्यापार पूरे विश्व में होता है। सिल्क रूट के नाम से भी बहुत सारी चीज़ें जानी जाती हैं कि किस किस रूट में सिल्क मिलते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या हमारे राज्य सरकारों का भी इसके ऊपर बहुत बड़ा योगदान होता है। तो मैं सबसे पहले आज आपको जो आपके सामने दिखाई दे रहा होगा सिल्क मार्क, एक अपने आप में ऐसे हॉल मार्क आपने गोल्ड में सुना होगा, उसी तरह सिल्क का भी एक मार्क होता है जो प्योर सिल्क है, कैसे सिल्क बनते हैं, बहुत सारी चीज़ें सिल्क की दुनिया में जुड़ी हुई हैं और ये सिल्क की दुनिया एक बड़ी अनूठी और बहुत ही बेहतरीन है। तो आज मैं अपने लाखों दर्शकों के लिए ये then दिखाने आया हूँ, ये बताने आया हूँ, ये उनको उनके सामने डालने आया, रखने आया हूँ कि ये किस तरीके से सिल्क बनते हैं, सिल्क की वैरायटीज़ क्या होती हैं और ये कैसे हम तक पहुँचते हैं। तो सबसे पहले हैंडलूम, जिसके बारे में मैं जानना चाहूँगा कि क्या है और ये हम लोगों के भारतवर्ष में इसका क्या स्कोप है। अपना परिचय देने के साथ बताइएगा।
नमस्कार पंडित जी, मैं राकेश कुमार सिंह, कनिष्ठ अधिकारी, राष्ट्रीय हथकरघा विकास निगम, नोएडा।
जी। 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 जी।
मैं पहली चीज़ तो ये है, ये स्पॉन्सर्ड बाई हमारे विकास आयुक्त दिल्ली से है, किया गया है और ऑर्गेनाइज्ड बाई एनएचडीसी राष्ट्रीय हथकरघा हथकरघा विकास द्वारा वो किया गया है, ऑर्गेनाइज किया गया है।
जी। जी जी जी। जी जी जी।
और दू, दूसरा ये है था कि जितने हमारे गरीब वीवर्स हैं, अपने अपने जो भी उनके प्रोडक्ट हैं, उनको एक हिसाब से देखा जाए तो पूरे भारत में अपना उनको ऑर्गेनाइज करने के लिए, अपने प्रोडक्ट को मशहूर करने के लिए, फेमस करने के लिए इन लोगों का स्टॉल लगवाया जाता है हम लोग का।
हम्म। जी।
तो ये हर एक छोटे छोटे गांव से बड़ी बड़ी सोसाइटियां हैं, छोटे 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 सोसाइटी हैं, इंडिविजुअल वीवर्स हैं, एसएलजी ग्रुप भी है, एचएसजी ग्रुप भी है, इन लोगों से प्रोडक्ट ये करवाया जाता है और यहाँ की प्योरिटी के लिए ये सब ऑर्गेनाइज़ किया जाता है कि इनका विकास हो सके, विकास हो सके इन वीवर्स का, इसलिए ऑर्गेनाइज वहाँ हमारे हथकरघा विकास से किया जाता है।
जी जी। वीवर्स का विकास, अच्छा जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
ये हम लोग देखते
अच्छा, आप शबनम जी, आपका नाम शबनम है?
मेरा नाम शबनम परवीन।
शबनम है। आप कितना सिल्क के बारे में जानती हैं और क्या है आपका यहाँ पर, क्या स्टॉल लगाई हैं, कैसे क्या है अपना? जी
मैं Jaya Bunkar handloom producer company limited से हूँ।
रहिए।
मेरा यहाँ एक स्टॉल है, वो स्टॉल नंबर अट्ठाईस और सिल्क बिल्कुल ही नेचुरल चीज़ है और इसकी जो उत्पादन है वो ख़ास तौर ख़ास तौर से सिर्फ चार प्रकार की होती है, एरी सिल्क, टसर सिल्क, मूंगा सिल्क और मलबरी सिल्क.
आप इनमें से कौन सा एक्सपर्टिज्म है आपका, कौन सी सिल्क की सारी रखती हैं या प्रोडक्ट?
Tussar silk, tussar silk जी, टसर सिल्क है।
tussar silk रखती हैं। ज़्यादा डिमांड इंडिया में किस कौन सी सिल्क की है?
मलबरी और टसर की सबसे ज़्यादा डिमांड है और सबसे अच्छी क्वालिटी, सबसे कीमती होती है मूँगा।
हाँ, नहीं तो उसकी बात तो बाद में करेंगे, लेकिन आप ये बताइए कि आपको जो सिल्क के प्रोडक्ट को आप, आप मार्केट कर रही हैं, आप लोगों को दे रही हैं, व्यापार कर रही हैं, उसमें कैसा है आपका मतलब अनुभव कैसा है?
लोग जो सिल्क के बारे में जानते हैं और जो ब्रांडेड पहनते हैं वो सिल्क खरीदते आ रहे हैं लगातार वर्षों से और इसी को पसंद करते हैं। जैसे कि ट्रेडिशनल कपड़े जो होते हैं प्योर सिल्क से बनाए जाते हैं और फेस्टिवल हुआ, शादी ब्याह हुआ, इसमें सिल्क का ही लोग कपड़ा यूज़ करते हैं।
शुक्रिया, आपका अनुभव मतलब अच्छा था इसका मतलब। अब मैं अख्तर जी से जानना चाहूँगा, कुछ टेक्निकलिटीज़ बताइए जो आप जानना चाहते हैं और आप क्या हैं सो बताएं हमारे दर्शक।
सर मैं अख्तर अली, मैं वीवर हूँ सर, बनारस से आया।
जी। जी।
हम लोगों को क्या है सर कि हैंडलूम बुनकर हैं, हम अपना कपड़ा खुद ही बनाते हैं और एन एच डी सी द्वारा आयोजित जितनी सिल्क फैब होती हैं या नेशनल हैंडलूम लेवल की एक्सपो होती हैं, वहाँ पार्टिसिपेट करते हैं।
जी। जी। जी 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 जी। जी।
फ्री ऑफ गवर्नमेंट प्लेटफॉर्म हमें देती है, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट स्टॉल।
जी जी।
हम अपने अपना माल लेकर आते हैं यहाँ पर सेल करने के लिए और जो भी बेनिफिट होता है हम डायरेक्टली अपने अपने रेट से जो भी प्रोडक्ट होता है उसी रेट से हम कस्टमर को भी देते हैं, ताकि कस्टमर को भी मतलब बिचौतिए के हिसाब से अगर लेंगे तो उनको महंगा पड़ेगा।
देते महंगा पड़ेगा।
तो इसलिए गवर्नमेंट ने एन एच डी सी ने ये ऑर्गेनाइज किया है एग्जीबिशन। और हम जो बनाते हैं अपनी साड़ियाँ बनारसी हैं, हमारे वहाँ ड्रेस मटेरियल बनती हैं, सूट्स बनते हैं, तो उसको हम यहाँ लाते हैं। हर जगह जहाँ भी ये लगाएंगे एग्जीबिशन सिल्क फैब के नाम से या नेशनल हैंडलूम एक्सपो के नाम से, वहाँ हम पार्टिसिपेट करते हैं सर।
जी अख्तर जी, ये बताइए कि झारखंड और झारखंड से अलावा पूरे देश में भी ऐसे कार्यक्रम होते
ऑल ओवर इंडिया होते हैं सर। अभी हम इसके पहले सूरत में थे और उसके पहले अहमदाबाद में थे, तो वहाँ भी बहुत बढ़िया रिस्पांस मिला हम लोगों को और बहुत अच्छा सेल हुआ और यहाँ भी ठीक ठाक ही रहा।
जी। जी। जी।
नेक्स्ट प्रोग्राम हमारा शायद रांची भी लगे और दिल्ली, इसके बाद तो हम जस्ट दिल्ली जा रहे हैं।
वाह, बहुत बढ़िया। वाह, माने देश की राजधानी आप जा रहे हैं और मोदी जी के सपनों में कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार मिले।
मोदी जी की ही देन है, हमारे बनारस से वो एमपी हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं और हमारे वहाँ के प्रधानमंत्री हैं, मतलब देश के तो प्रधानमंत्री हैं, ख़ास तौर से हमारे खास हैं, इसलिए कि हमारे वहाँ से ही जीते हैं, हमारे परिवार के सदस्य, और उन्हीं की देन है कि ये हैंडलूम को इतना डेवलप किया जा रहा है।
जी। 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 जी जी जी। मतलब आपके परिवार के सदस्य हैं। जी जी जी। बहुत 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 धन्यवाद अख्तर भाई। आप अपना परिचय दीजिए और बताइए कि टेक्निकलिटीज़ क्या है, कि टेक्निकल एस्पेक्ट्स क्या हैं इसके साथ जुड़े हुए, प्लीज़।
हाँ नमस्कार, मैं Biplab Dhali, silk mark organisation of India से आधारित हूँ। Central silk board, central silk board ये एक नया सिस्टम किया है जिसमें कि सिल्क प्योर सिल्क हो तभी उसमें सिल्क मार्क टैग लगाया जाएगा। तो सिल्क ये हम मैंने आया हूँ एन एच डी सी का एक सिल्क फेब में jamshedpur में, इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए, यहाँ का लोगों को जागरूक करने के लिए, यहाँ के अवेयरनेस प्रोग्राम करने के लिए, how to clarify, how to recognise, मैं uh, कैसे वो सिल्क को पहचानूँ।
पहचाना।
ठीक है, तो ये इसी के लिए हम यहाँ पे स्टॉल लगाए हैं।
जी।
बहुत लोग आए, हमें बहुत रिस्पांस मिला, बहुत अच्छा अच्छा हमें इंफॉर्मेशन मिला है उनके बारे में। और मैं आपको थोड़ा आ, बताना चाहता हूँ, हमारा इंडिया में टोटल चार तरफ का सिल्क होता है।
जी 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 ज़रूर ज़रूर दिखाइए आप। हम्म। जी।
टोटल इंडिया में क्या ऑल ओवर इंडिया में, वर्ल्ड में ही होता है। आ, इंडिया लकी है उसमें से कि चारों तरफ का ही हमारा आ, सिल्क मिलता है।
सिल्क मिलता है। जी।
तो जिसमें से आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है हमारा, हाँ, इस ये, ये देखिए, इसको बोलता है कोकून बॉक्स।
इसको लेके दिखाइए आप। हम्म जरा फोकस करिएगा
इसको शो करके फोकस करिए, ये मलबरी बोलता है, ठीक है।
हम्म।
और ये तसर होता है।
हम्म।
मलबरी ऑल ओवर इंडिया में मोस्टली सब जगह पे होता है, हर जगह पे होता है।
हम्म
तसर आपको मिलेगा झारखंड, वेस्ट बंगाल में, या तो बिहार में, उड़ीसा में कहीं कहीं होता है।
हम्म हम्म।
और ये एरी भी इसी एरिया में ही होता है। और ये हो गया मोगा। मोगा सिल्क सिर्फ आसाम में होता है, सबसे कॉस्टली सिल्क है और सबसे महंगा भी है और प्रोडक्शन भी सबसे कम होता है। इंडिया के टोटल प्रोडक्शन में सिक्सटी परसेंट प्रोडक्शन होता है मलबरी की, और बाकी सबसे कम होता है हमारा मोगा सिल्क की, ठीक है।
मूँगा का।
तो इसमें आ, लोगों को जाग, जागरूक करने के लिए हम कुछ आ, टेस्ट कराते हैं। जैसे मेन है बर्निंग टेस्ट।
जी।
बर्निंग टेस्ट कैसे पता चलेगा? ये जो सिल्क होता है प्योरली, ये और कुछ नहीं है, ये हमारा है प्रोटीन।
जी।
जैसे हम लोगों का बाल होता है तो उस टाइप का ही है। प्रोटीन को कभी भी आप जलाएंगे तभी वो बिल्कुल जलेगा, जब तक आग रहेगा तभी। उसके बाद एक बीट बनती है और उसको क्रैश करेंगे तो टोटल टोटल वो बीट बन जाता है, मतलब पाउडर बन जाती है, ठीक है।
जी जी।
तो ये सभी को पता होना चाहिए कि हम अगर प्योर सिल्क खरीदे और वो प्योर नहीं है तो उसको ज़रूर पता चले कि इससे आप टेस्ट कर सकते हो। जब भी खरीदेंगे तभी आप वो दुकान से बोलिए कि हमें बिल ज़रूर दे, और बिल में आपका टैग नंबर लिखा रहेगा, टैग नंबर ज़रूर लिखिए और इसको उनको बोलिए हमें थोड़ा टेस्ट करके बताइए, वो ज़रूर आपको टेस्ट करके दिखाएंगे।
सिल्क मार्क भी हो। हम्म।
क्योंकि जितना भी मेंबर्स है, जितना भी वीवर्स है, वो चाहता है कि प्योर सिल्क बिक्री करे।
जी।
जो सिल्क प्रोड्यूसर है, प्योर सिल्क प्रोड्यूसर है, वो चाहता है कि हम प्योर सिल्क बिक्री सेल करें।
जी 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 जी। जी।
तो उसके लिए उन्होंने हमसे टाई अप करते हैं silk mark organisation of India के साथ, और उनको हम लोग टैग यूज़ करते हैं बहुत सारे फॉर्मेलिटीज़ स्टेप क्लियर करने के बाद।
जी।
जो टैग होता है इस टाइप के, जो टैग होता है आप दिखाइए यहाँ पे, इस टाइप का होता है वो साड़ी, हाँ, तो इस टाइप का होता है, पहले इस टाइप का हुआ करता था, फिर इस टाइप का टैग होता है, अभी अपडेटेड है।
कैसे आप टेस्ट करें? जी। हाँ वो मैं दिखाना देखना चाहूँगा, वो ज़रा साड़ी पीछे वाला दीजिए। और रेड वाला जो था। हम्म हम्म हाँ।
ये देखिए, ये एक साड़ी है प्योर सिल्क है,
ये ये देख रहे होंगे प्योर सिल्क की साड़ी है कि जिसमें ये टैग लगा हुआ है। तो ये टैग ही सिल्क मार्क है, जैसे हॉल मार्क गोल्ड पे होता है उसी तरह ये टैग है जो कि सिल्क मार्क है। मतलब ये ओरिजिनल सिल्क है और इसमें और बाहर के किसी भी चीज़ों का 25 से 30 परसेंट से ज़्यादा प्रयोग नहीं कर सकते, या फिर वो कोई गोल्ड हो या या सिल्वर हो या और भी कोई भी चीज़ जड़ी भी हो, हाँ, मतलब कि 25 टू 30% और इससे बाकी सारी सिल्क होनी चाहिए।
नहीं कर सकते। जरी, सिर्फ जरी, जरी, सिर्फ। जारी परमिटेड है।
ये हम्म जी जी
हाँ, ये पहले तो ऐसे हुआ करता था, इसको स्कैन करने से दुकान दुकान का नाम मतलब वीवर्स का नाम आ जाएगा तो उससे पता लग जाता है कभी भी।
जी ओ उसमें मार्क बार लगा हुआ है, बार कोड लगा हुआ है, सब डिटेल।
बार, हाँ, बार कोड लगा, क्यू आर कोड है। ये दूसरा है, अभी आया है इस टाइप के, देख सकते हैं अपडेटेड वर्जन है।
Thank you. अच्छा, ये अपडेटेड है।
ये सिंगल टाइम यूज़ करते हैं, सिंगल टाइम यूज़ करने से कट जाता है, फिर वो पता चलता है।
Thank you. ठीक है, ठीक है।
और आपको मैं एक दिखाता हूँ बर्निंग टेस्ट कैसे होता है।
आप जरा बर्निंग टेस्ट वाला बताइए, आप बर्निंग टेस्ट में कैसे?
बर्निंग टेस्ट कैसे होता है, ये जैसे प्योर सिल्क है, प्योर सिल्क है, देखिए
हम्म हम्म
जब भी हम इसको आग लगाएंगे तो ये आग चलते रहेगा, पर आग नहीं होगा तो ये बंद हो जाता है।
जी, अच्छा,
ये सब चीज़ ये है। और इसमें सफ़ेद सफ़ेद बीट्स होता है, इसको आप क्रैश करिए, ये टोटल पाउडर हो गया।
जी जी
पाउडर हो
जी जी जी
इसका
गया ना।
अच्छा, ये ओरिजिनल सिल्क है इसका मतलब।
मतलब ये है ओरिजिनल सिल्क है।
हाँ
और इसको हम लोगों को सभी को शायद आ रहा है कि ये हेयर बर्निंग का जो स्मेल है वो आ रहा है। फिर भी एक बार दिखाता हूँ, देखिए जब तक आग लग रहेगा तब तक ये जलता है, आग नहीं है तो ये बंद बंद हो जाता है और इसे बीट्स हो जाता है।
जी, अच्छा, हम्म,
कभी भी किसी में बीट्स मिक्स्ड रहेगा तो इसमें इतना पाउडर नहीं होगा, ठीक है, ये पाउडर नहीं होगा, यहाँ पे अब चिपक जाएगा।
ओहो हो, अच्छा,
दूसरा जो नॉन सिल्क है उसमें से पक्का बर्निंग स्मेल नहीं आएगा, आग चलते रहेगा। जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं, एक नॉन सिल्क आइटम है, देखिए इसमें जब भी आग लगाते हैं तो आग चलते ही रहता है।
जी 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 जी
देखिए आग जल रहा है, इसका मतलब नॉन सिल्क है, इसमें सिल्क मिक्स्ड है।
इसका मतलब है कि ये अपने शरीर के लिए भी हानिकारक है, क्योंकि अगर आग लगता है, क्योंकि आग लगने से दुर्घटनाएं बहुत होती हैं, तो आग जब लगता है तो लगने के बाद जानो माल का नुकसान होता है। तो सिल्क है कि आग खत्म तो बुझ जाएगा अपने आप, और बाकी नॉन सिल्क आइटम है कि वो तो जलता रहेगा। तो ये बहुत बड़ी बात है सिल्क के साथ।
ये है आपका बर्निंग टेस्ट। इसके ऊपर भी अगर अगर आप चाहे तो एक होता है, इधर दिखा सकते हैं केमिकल टेस्ट।
जी जी ठीक है, आप बताते जाएं।
केमिकल टेस्ट में क्या होता है कि हम लोगों का जो सिल्क का ये है, प्रोटीन है, केमिकल में देने से वो टोटल डिजॉल्व हो जाता है केमिकल के साथ।
जी,
अगर कुछ भी सब्सटेंस वहाँ पे बचा रहेगा तो पता चलेगा इसमें मिक्स्ड है।
अच्छा,
तो कभी भी कोई अगर आ, सिल्क के प्योर सिल्क का आइटम खरीदा है तो दुकान के साथ आप कांटेक्ट करो, बोलो कि ये प्योर सिल्क नहीं है, वो आपको मनी रिटर्न करेंगे या तो एक्सचेंज करेंगे, और नहीं करते तो आप लोग अपडेट करके हम लोगों के साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, कंज्यूमर फोरम में आ सकते हैं, हम उनको अगेंस्ट में स्टेप लेते हैं।
मैंने कंज्यूमर फोरम में भी जा सकते हैं।
तो ये अब जागरूक ये है, इन्फॉर्मेशन है, सभी को जानना जरूरी है।
Thank you thank you thank you thank you thank you thank you.
Thank you. NDTV की तरफ से हमने ये बता देंगे, बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखिए, एक बहुत बड़ी चीज़ होती है कि इतने सारे स्टॉल्स लगे हुए हैं जिसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। इस सारे दर्जनों स्टॉल्स के लिए तो है ही है, ज़्यादा से ज़्यादा एक कस्टमर्स के लिए है। कस्टमर्स के अंदर जागरूकता हो कि ओरिजिनल सिल्क क्या है, सिल्क में क्या-क्या खूबियाँ होती हैं, सिल्क कहाँ पाए जाते हैं। तो ये सारी जानकारी जो आपको इस स्टॉल पे मिली, ये सिर्फ कस्टमर्स के अवेयरनेस प्रोग्राम को बढ़ाने के लिए। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और ऐसे जैसे हमारे ऑफिसर्स और लोग जो कि आप तक पहुंच रहे हैं और ये बताना चाहते हैं कि सिल्क होती क्या है और क्या-क्या ओरिजिनलिटीज़ हैं और कैसे प्रयोग करें, तो ये बहुत बड़ी बात है। और हमें लगता है कि ऐसी मुहिम को सरकार को चलाते रहनी चाहिए, जिससे हमारे व्यूअर्स को भी, हमारे शॉपकीपर्स को भी और प्लस हमारे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स को जानकारी मिले। नमस्कार। आपके सामने सिल्क कैसे बनते हैं, सिल्क का क्या भविष्य है, सिल्क क्या है और सिल्क पहनने से क्या लोगों को फ़ायदे होते हैं और सरकार सिल्क को बेचने और प्रमोट करने के लिए क्या-क्या कर रही है, इन सब विषयों पे चर्चा है आज। तो आज मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि ये जो पीछे एक बहुत बड़ी मशीन दिख रही होगी आपको, ये है क्या और ये क्या काम करती है, कैसे काम करती है। तो मैं हमारे बगल में बैठे हुए महानुभाव का परिचय आपसे कराना चाहता हूं। ये खुद परिचय अपना बताएंगे और उसके बारे में बताएंगे आपको। प्लीज।
मैं राकेश कुमार सिंह, एनएचडीसी राष्ट्रीय हथकरघा विकास निगम से है।
जी। जी। जी।
ये ये विभागीय जो है ये हमारा बीवर सर्विस सेंटर बुनकर सेवा केंद्र द्वारा जो है,
आप स्टार्ट करिए उसको। हम्म।
बुनकर सेवा केंद्र द्वारा जो है ये इस तरह के स्ट्रक्चर जो है ये हम खड्डी बोलते हैं इसको, जो बुनकर भाइयों के लिए कपड़े बुनने बुनने के लिए या अपने सिल्क के लिए, इस सब के लिए यूज़ होता है।
जी जी जी। जी। जी।
इसको हम लोग खड्डी बोलते हैं।
जी जी। खड्डी बोलते हैं आप।
हाँ जी,
तो इसमें जो ये धागे यूज हो रहे हैं, ये क्या है, इसको क्या बोलते क्या है?
इसको हम लोग धागा ही बोलते हैं। ये कि ये कि एक ताना जा रहा है सीधे और एक ये बाना होता है, तो इसको
जी। जी। अच्छा, ताना का मतलब कि ऐसे जा रहा है और बाना का मतलब कि इस तरह जा।
ऐसे ऐसे जाएगा तो वो बिनाई जो कर रहे हैं हमारे बुनकर भाई वो वो कर रहे हैं, उनका आप ये देखिए किस तरीके से वो अपना जो है वो दिखा रहे हैं।
अच्छा। हम्म।
इसी
क्या नाम है उनका? अकरम।
अक्रम अंसारी जी जो बैठे हुए हैं वो अपना पूरा वो चीज़ दिखा रहे हैं।
जी।
ये सब चीज़ें जैसे बनारस है हमारा, बिहार है, झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, इस जगह से हमारे यहाँ अलग अलग स्टेट से भी जो है दूसरे राज्यों से भी सारे बुनकर भाई आए हुए हैं यहाँ पे।
जी जी जी। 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 जी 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 जी।
वो इस तरह के प्रोडक्ट करके इसी हिसाब से बना के वो अपने यहाँ हर एक के अलग अलग जो लेआउट हैं वो अपने अपने जगह पे वो इस वो नुमाइश जो है वो लगाते हैं यहाँ पे।
जी जी जी, बहुत बढ़िया। मतलब ये सिल्क की बुनाई हो रही है और ताना और बाना दोनों साथ चलते हैं, तब ये सिल्क अकरम जी ने, जैसे आप अकरम जी को देख रहे हैं कि वो मशीन चला रहे हैं, ये आप लूम चला रहे हैं और ये बुनाई होती जा रही है। इसके बाद मैं ये बताना चाहता हूँ आपको कि हमारे बीच एक और मेहमान बैठी हुई हैं जो ये उसका कारोबार करती हैं। तो सिल्क के कारोबार का महिला उद्यमियों के लिए कितना ज़रूरी है उसके विषय में ये बताएंगी। मैं ज़रा जानना चाहता हूँ आपसे।
मैं महिला बुनकर स्वावलंबी सहकारी समिति
थोड़ा और आगे।
मूसाबनी से हूँ और हम हमारी करीब 25 से 50 महिलाएं अभी ट्रेनिंग ले चुकी हैं।
जी, थोड़ा तेज बोलिएगा। जी
डब्ल्यू एस भारत सरकार के अधीन डब्ल्यू एस सी इरबा रांची के थ्रू ट्रेनिंग हुई है हमारे यहाँ।
जी
और महिलाओं को वीविंग क्या है, कैसे वीव करना है, इस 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 चीज़ की जानकारी दी गई, ट्रेनिंग दी गई।
जी।
45 दिनों की ट्रेनिंग हुई उनकी और महिलाएं आज हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, काम कर रही हैं, साड़ी बना रही हैं, गमछा बना रही हैं, टॉवेल बना रही हैं, बेडशीट बना रही हैं और उनको डेली वेजेस के रूप में कुछ ना कुछ मिल रहा है, जिससे वो अपनी आजीविका चला रही हैं।
अच्छा, मतलब कि महिलाओं के लिए आजीविका का बहुत बड़ा साधन है, आप फोकस उन पे ही करिएगा। जी बिल्कुल, जी बताइए।
हाँ जी, आजीविका का बहुत सा बहुत बड़ा ये साधन है, योगदान है और इसमें महिलाएं अपने घर का काम भी करती हैं और पार्ट टाइम में ये वीविंग का काम भी करती है, जिससे उनके परिवार को सपोर्ट मिल रहा है, उनके बच्चों को सपोर्ट मिल रहा है।
पार्ट टाइम।
ये एक बहुत बड़ी पहल है और इस काम में सरकार बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है। आगे भी ऐसा ट्रेनिंग होते रहना चाहिए, प्रोडक्शन होते रहना चाहिए। हमें हमारी बुनकर समिति को भारत सरकार के थ्रू एक प्रोड्यूसर कंपनी के रूप में कन्वर्ट किया गया है और अभी हमारा उद्देश्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा सिल्क का और कॉटन का अच्छी क्वालिटी के कॉटन का प्रोडक्शन हो हमारे यहाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
आप क्या कहना चाहेंगे और आप क्या बताना चाहेंगे बुनकरों के विषय में? कुछ बताएं कि बुनकरों के लिए ये कितना कारगर है और कितना रोजगार परक है ये।
जी नमस्कार, मैं अख्तर अली।
थोड़ा और आगे बढ़ो।
मैं अख्तर अली। सर ये है कि इंडिया गवर्नमेंट ने किसानों के बाद पूरे हिंदुस्तान में किसान हैं फर्स्ट नंबर पर, दूसरे नंबर पर हम बुनकर आते हैं। बुनकरों के लिए इन्होंने बहुत ही बेनिफिट का काम ये किया है कि अब हर बुनकर सक्षम, जैसे हमारी ये बहन जी ने बताया अभी आपको कि हम चाहते हैं कि हर घर के बुनकर, अब लेडीज़ भी उस लाइन में आ जाएं, वो भी अपना घर पर बैठे हुए साड़ी बुनाई कर लें और ये कर लें।
जी
उसके लिए प्लेटफार्म दिया है एनएचडीसी ने।
जी
जो हम लोग अपना माल प्रोडक्ट करके लाते हैं, बनाते हैं, उसको मार्केटिंग भी बहुत ज़रूरी है।
जी जी जी
जहां अगर माल को बेचना है तो उसके लिए NHDC, national handloom development corporation ने सिल्क फैब और नेशनल हैंडलूम एक्सपो ऑर्गेनाइज कर रही है।
जी
हम बुनकरों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट स्टॉल देती है और हमारे आने जाने का टी ए डी ए देती है।
वाह
जो बा जो माल हमारा बिकता है, अब उसका जो भी रेट हो, मतलब हम ज़्यादा प्रॉफिट में बेचना नहीं चाहते हैं। हम जैसे माल हमारा कॉस्ट प्राइस है हंड्रेड रुपीज़, तो हम हंड्रेड रुपीज़ में टेन परसेंट अपना एक्स्ट्रा चार्ज लगाकर हंड्रेड टेन में उसको बेच देते हैं, सेल कर।
जी,
हमें तो ऑलरेडी फ्री में स्टॉल मिला हुआ है और ऑलरेडी जो है हमें टी ए डी ए मिल ही रहा है।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा
तो इस आ, सब्सिडी हमें मिली रही है गवर्नमेंट से। धागे में भी हमें सब्सिडी एन एच डी सी देती है, रेशम में भी हमें सब्सिडी देती है, तो हमें कोई मतलब वो नहीं।
जी।
अब गवर्नमेंट जो है बुनकरों पर कुछ ज़्यादा ही ध्यान दे रही है, ये बहुत अच्छी बात है।
ये रोजगार के लिए कितना इंपॉर्टेंट, कितने लोग आज इस क्षेत्र में होंगे जो रोजगार में होंगे अंदाजा के तौर पे?
हमने आपको बताया ना, किसानों के बाद हमारे बुनकर भाई ही दूसरे नंबर पर आते हैं।
जी जी जी
और हमारे पूरे इंडिया में सोलह स्टेट ऐसे हैं जो बुनाई का काम करते हैं। सोलह स्टेट में जहाँ वीविंग का काम होता है, उस सोलह स्टेट के बुनकरों को बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मतलब मिलता है।
मतलब कि 10 से 12 करोड़ लोग हमको लगता है कि डायरेक्ट जुड़े हुए होंगे इस वीविंग सेक्टर से और मतलब उसका कारोबार हो रहा होगा। जी, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि भारत सरकार जो इतनी मदद कर रही है, जो ये सारे कार्य भारत सरकार कर रही है बुनकरों के बेहतरी के लिए, कस्टमर्स के बेहतरी के लिए और सारी कार्यक्रम को चला रही है, इसके पीछे का उद्देश्य क्या है? और आप लोग जो इस तरह से मोटिवेटेड होकर के एक टीम लीडर की तरह जो आप लोग हर पूरे भारतवर्ष में कार्यक्रम चला रहे हैं, इसका क्या उद्देश्य क्या है?
सबसे पहले मैं बता दूँ, मैं विप्लव ढाली कलकत्ता सिल्क मार्क ऑफिस से हूँ। तो ये जो हमारा प्रधानमंत्री जी की जो उद्देश्य है हमारा देश को डेवलपमेंट कराना, सबसे पहले तो हमारा देश का डेवलपमेंट होगा तो हम सभी डेवलपमेंट होंगे। और ये जहाँ रही बुनकर भाई साहब जो वीवर्स है, ये हमारा अख्तर भाई साहब जो जैसे बोला है कि चाष के बाद ये बुनकर में ज़्यादा ध्यान दिया है, ये बात सही है। और इसमें क्या है कि यही लोगों को से अगर उठाएंगे, बिजनेस हम चलाएंगे, विदेश में भी एक्सपोर्ट करेंगे तो हमारा देश के नागरिक जो है डेवलपमेंट बढ़ेगा और देश का इनकम बढ़ेगा और देश और भी डेवलपमेंट होगा। तो आजकल के ये जो पावर लूम आ चुका है, थोड़ा बहुत जो भी है आया है, पर हम लोग चाहते हैं कि ये छोटे छोटे लेवल में जो है बुनकर जो है इनको उठाए। हमारा मोदी जी जो है ये इसी इन्हीं को उठाने के लिए ये कर रहे हैं और यहाँ इसी इस, उन्हीं का प्रयास से ये चला रहा है। और बहुत सारे ये, ये इन भाई लोगों को, इन बहन लोगों को आ, सब्सिडी दिया जा रहा है, वो सुविधा दिया जा रहा है कि आप लोग करो। और जैसे कि वो बहन जी बोली है कि आजकल इसमें कोई मेहनत वाली काम नहीं है, पर हम हमारा जो बहन लोग हैं, जो घर की महिला है, वो भी जुड़ सकते हैं और जुड़ रही है और अपना अपना परिवार को डेवलपमेंट कर रही है, जिससे हमारा पूरा देश का डेवलपमेंट हो रहा है। तो यही बोल के मैं आपको धन्यवाद बोलता हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद। मतलब फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये प्रधानमंत्री जी का नाम बार बार ले रहे हैं लोग, मतलब कहने का मतलब कि भारत सरकार भारत सरकार ने इस विषय पे बहुत ही ज़बरदस्त और मजबूती से कदम उठाया है। किसानों के बाद जैसे इन लोगों का कहना है कि दूसरे नंबर पे बुनकर हैं, मतलब कि बुनकर के ऊपर अगर ध्यान दिया जाए तो करोड़ों लोगों को रोजगार दिया जा सकता है, क्योंकि ये हैंडलूम या पावर लूम, पावर लूम से ज़्यादा मजबूती से हैंडलूम को प्रमोट किया जा रहा है, क्योंकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार दिया जा सकता है। और हमारे भारतवर्ष में लोगों के पास परचेजिंग कैपेसिटी बढ़ रही है, तो उस परचेजिंग कैपेसिटी को मैक्सिमम यूटिलाइज किया जा सके और उनको एक बेहतर कपड़ा दिया जाए, एक सिल्क ओरिजिनल दिया जाए, इसके लिए भी सिल्क मार्क की स्थापना की गई है। तो ये इस तरीके से बनते हुए कपड़े और ये सारे एक्सपर्ट्स जो अपने अपने क्षेत्र में अपनी अपनी बातों को बेहतर तरीके से रखा है, उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको ये आज पता चला होगा कि सिल्क हमारी देश की शान है। और कुछ वर्षों पहले जो सिल्क चलता था वो आज करीब तेरह चौदह सौ परसेंट लगभग इसमें बढ़ोतरी हुई है। चौदह पंद्रह सौ परसेंट इसकी मार्केटिंग में बढ़ोतरी हुई है, इसके इनकम में बढ़ोतरी हुई है और प्लस पंद्रह सौ परसेंट से ज़्यादा हमारे बुनकरों और प्लस किसानों जो कि खास करके वो सिल्क के धागा का उत्पादन करते हैं, उन सब लोगों की रोजगार में बढ़ोतरी हुई है और इनकम में बढ़ोतरी हुई है। इसके लिए धन्यवाद जाता है हमारे भारत सरकार को और हमारे उन सब राज्य सरकारों को कि जो इसमें मदद करते हैं। और सबसे ज़्यादा सैल्यूट उन लोगों को होना चाहिए, सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट उन लोगों को मिलनी चाहिए कि जो हमारे छोटे छोटे शहरों में जाकर इस तरह स्टॉल लगाते हैं और ऐसे ऐसे ऑफिसर्स और ऐसी महिलाएं जो हमारे महिलाओं के लिए और युवाओं के लिए रोल मॉडल हैं रोजगार को डेवलप कराने के लिए। इसी के साथ नमस्कार डॉक्टर अनुज शर्मा की तरफ। वाह, सिल्क से बनते हुए सिल्क के धागे कैसे बनते हैं और और हाँ, हैंग से बॉबिंग में आ रही है धागे और जिसकी बुनाई हो रही है।
ये वो हैंक है, हैंक से हम बॉबिन में लाते हैं जिससे बुनाई होती है। हाँ,
देखिए इसी तरह धागे तैयार होते हैं और वही धागा फिर वो लूम पे चढ़ता है और लूम से वो कपड़े बनते हैं।
लूम पे चल।
सिल्क के लगे हुए स्टॉल, ये स्टॉल जो कि सिल्क के पसंदीदा लोगों के लिए है, एग्जीबिशन में लगे हुए शॉप।